Hello friends, welcome back to my channel. काफ़ी समय के बाद मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही हेल्दी ड्रिंक की रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे Blue Tea, जो बनती है अपराजिता के फूल में से, जिसे Butterfly फ्लावर भी बोलते हैं। जितना प्यारा कलर इस फूल का है, उतने ही प्यारे इसके काफ़ी सारे गुण भी है। काफ़ी सारे एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण ये हमारी त्वचा और बालों के लिए फ़ायदेमंद है। हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है और हमारी बॉडी में कोई भी टाइप की सूजन और गठिया जैसी परेशानियों को दूर करता है। वेट लॉस करने में और डाइजेस्टिव सिस्टम को बढ़ाने में ये मदद करता है। तनाव और चिंता दूर करने के लिए भी ये मदद करता है और इसी के साथ डायबिटिक पेशेंट के लिए भी ये बहुत ही लाभदायी है। ये फूल में से चाय बनाकर पी सकते हैं, ब्लू राइस बना सकते हैं, नूडल्स भी बना सकते हैं और कभी-कभी कोई सूप या तो सॉस को यूनिक कलर देने के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं। स्वाद भी मिलेगा और सेहत भी मिलेगी। केक, जेली, आइसक्रीम या तो कोई भी और खाने की चीज़ जिसमें आप नेचुरल ब्लू कलर देना चाहते हो तो भी आप इस फूल का उपयोग कर सकते हो। आज हम Blue Tea बनाने वाले हैं, तो इसके लिए छः से सात अपराजिता के फूल मैंने ले लिए हैं। तो यहाँ पर मेरे गार्डन में ये फूल उगते हैं तो मैंने फ्रेश फ्लावर लिए हैं। अगर आपको ये फ्रेश फ्लावर ना मिले तो ड्राई फ्लावर भी मिल जाते हैं, आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले इसे हमें एकदम अच्छे से वॉश करना है, तो एकदम क्लीन वाटर से हमें इसे वॉश कर लेना है। इसे एकदम अच्छे से वॉश करना ज़रूरी है क्योंकि इसके ऊपर एकदम बारीक जैसी मिट्टी चिपकी हुई होती है या तो कभी-कभी एकदम छोटे-छोटे बारीक कीड़े भी रहते हैं। तो इसे एकदम अच्छे से वॉश करने से ये सारी गंदगी निकल जाएगी। तो यहाँ पर ये फ्लावर को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको ले लेते हैं एक प्लेट के अंदर। तो चलिए शुरुआत करते हैं Blue Tea बनाने की। इसके लिए एक पतीले को मैंने हीट पर रख दिया है। इसके अंदर लगभग डेढ़ कप जितना हम पानी डालेंगे। पानी को एकदम अच्छे से उबलने देना है। पानी हमारा उबल चुका है। पानी अच्छे से उबलना शुरू हो जाए उसके बाद इसके अंदर हम ये फ्लावर ऐड करेंगे। फ्लावर का जो ये ग्रीन पार्ट है वो हम निकाल कर डालेंगे। और हाँ, इस टाइम हीट हमें एकदम कम रखनी है। तो यहाँ पर सारे फ्लावर मैंने ऐड कर दिए हैं और आप देख सकते हैं कि एकदम अच्छा सा प्यारा सा कलर पानी के अंदर आ चुका है। इसके अंदर एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे और एक छोटा टुकड़ा अदरक का भी ऐड करेंगे। एक मिनट के लिए इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से उबाल लेंगे। लगभग एक मिनट हो चुकी है और इसकी हीट जो है वो हम बंद कर देंगे और इसे ढक देंगे। लगभग दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही ढक कर रख देंगे ताकि फ्लावर्स, दालचीनी और अदरक के गुण और स्वाद एक दूसरे में घुल मिल जाए। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुकी है और चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ये अभी भी गर्म ही है, तो चलिए इसे गर्मा गर्म ही सर्व कर देते हैं। आप इसे एकदम ठंडा कर कर भी सर्व कर सकते हैं। तो अभी मैंने इसको गरम गरम सर्व किया है। और हाँ, आप इसके अंदर लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो।
और आगे बताया वैसे आप इसे एकदम चिल्ड करके भी पी सकते हो। तो इसके लिए आप इसके अंदर आइस क्यूब ऐड कर सकते हो। और हाँ, आप ठंडा ठंडा इसे पी रहे हो तो इसके अंदर आप हनी भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी एकदम टेस्टी और हेल्दी Blue Tea. आगे और भी टेस्टी, हेल्दी और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए कीप वॉचिंग Mamta's Kitchen.